Hello everyone, आज हम लोग अपनी 4th class करेंगे ratio and proportion की सुरुवात करते हैं फिर, छिक है भी? चलिए, पहला question board पे लग गया है, पढ़िएगा Question क्या कह रहा है? बारा सो पचास रुपे की रासी को A, B और C में इस परकार विभाजित करें कि A को B का 2 बटे 9 भाग और C को A का 3 बटे 4 भाग मिले वे देखो, धान देना board पे Question ने क्या कहा है? A जो है, उसको B का, B का का मितलब भी गुना, 2 बटा 9 भाग, A को B का 2 बटे 9 तो यहां से ratio बना लेंगे A का और B का भी है क्या ratio बनेगा भी? 2 बाइ 9, इस B को निचले आएंगे सेम तरीके से उसने कहा C को उसने आगे क्या कहा है भी? C को A का 3 बटे 4 A को निचले आएंगे C का और A का ratio बन जाएगा 3 बाइ 4 3 बाइ 4 होपसो आपको यह बात क्लियर है यहां तक की? ठीक है? अब हमें करना क्या है? कमबाइन रेशो बनाना है जो हमने अपनी पहली क्लास में पढ़ा था क्या पढ़ा था? जैसे A यहां पे भी है A यहां पे भी है दोनों की value क्या कर लेंगे? सेम कर लेंगे इन दोनों की value क्या कर लेंगे? बच्चे सेम तो इसको गुना करनी पढ़ेगी 2 से तो यहां रेशो बनेगा A का, B का और C का भाई अगर इसको 2 से गुना कर लोगे तो यह चार और यह भी चार है इसको भी करनी पढ़ेगी क्योंकि साथ में है ना इसके ठीक है ना मैंने बताया था पहली क्लास में रेशो में गुना भाग सेम नंबर से करते हैं जो उसके साथ में हो उसको भी करते हैं ठीक है? तो 2 और 9, 1, 7, 81 तो दोनों को 2, 2 से कर लेंगे अठारा बत के लिए सी की वेल्लू कितनी रहेगी? तीन ही रहेगी एक बार इतना कोपी करेंगे फिर आगे सीखते हैं ठीक है? उतार अगे दिस होप सोप कर लिया हो गए यहां तक अब कुश्यन ने आगे क्या बोला था भई? कुश्यन ने आगे बोला था कि बारा सो पचास रुपे बाटने हैं कितने रुपे बाटने हैं? बारा सो पचास तो लास्ट क्लास में मैंने सिखाया था आप लोगों को कि बाटने के लिए क्या करना होता? जोडना होता है अठारा और चार बाइस बाइस और तिन पच्चिस तो 1250 को 25 से divide कर देंगे कितना आ रहा है बही? 50 आ रहा है सब को 50-50 से multiply कर लेंगे तो यह आ गया 200 इसको 50 से multiply करोगे तो यह आ गया 900 इसको 50 से multiply करोगे तो यह आ गया भी कितना? 0,5 ठीक है? घुप सो आपको बात clear है एकदम से? अच्छे से ठीक है भी, clear है सबको, इसको हम लोग option से भी बना सकते थे, इस point पे, last वाले point पे, पट ऐसे करना ज्यादा असान है, ठीक है न, option के बजाए करना ज्यादा असान है, चलिए, अगले question के और बढ़ते हैं, लग गया है board पे, पढ़िएगा, question है, 3400 रुपे को A, B और C और D में विभाजित किया गया, जिसमें A और B, B और C, C और D के भागों का अनुपात कर्म से है, 2 अनुपात 3, 4 अनुपात 3 और 2 अनुपात 3 है, तो B और D के हिस्सों का योग कितना होगा भई? ठीक है? चलिए, शुरुवात करते हैं, देखो, question ने भई, हमें सबसे पहले compound ratio बनाना पड़ेगा, सुरी, combine ratio करना पड़ेगा, चारों का इकठा ratio बनाना पड़ेगा, उसने देखा रखा है, हम लोगों को, A और B का ratio दे रखा है, 2 और 3 का B, 2 का और 3 का B, बात के लिए रहे? फिर उसने ratio दे रखा है, B और C का, B का, और C का ratio, 4 और 3 का B, फिर उसने ratio दे रखा है, C और D का, C का, और D का, 2 और 3 का B, तो हमने ये पड़ा रखा है, पहली क्लास में, सारा का सारा B, ठीक है, पहली या दूसरी क्लास में, जो भी हमने ली थी, उनमें पड़ा रखा है, मैंने, combine ratio कैसे किया जाता है, हुप सो clear है, फिर मैंने बताः था, 3 के पीछे खाली 3, 3, इस 3 के पीछे खाली 3, 2 के आगे खाली 2, 2 के आगे खाली 2, 4 के आगे खाली 4, फिर गुना कर लो, 4 दुनी 8, 8 दुनी 16, 12 दुनी 24, 9 दुनी 18, 9 तिये 27, मतब 3 तिया 9, 9 तिये 27 मैंने मन में कर दिया, यह अगयन का कमबाइन रेशो A का, B का और C का भी, अब कितने रुपे बाटने थे आपको भी? 3400 रुपे आपको बाटने हैं, कितने रुपे बाटने हैं, आपको भी 3400, So ratio में बाटना मैं आप लोगों को सिखा चुका हूँ, ठीक है? तो कैसे बाटते हम लोग एड़ करेंगे उनको साथ पंद्रा उन्नेस उन्नी और छे पच्चेस किता आ गया भी पांच दो और दो चार और एक पांच पांच छे साथ साथ और एक आठ 85 आ रहा भी काट लो सतरा दूनी चौनती 275 पिचासी पांच से इसको इजी ली कर सकते हो पांचों का भी चालेस क्लेर रहता हमसे पूछा क्या गया था भी बी जमा डी हमसे पूछा गया था बी जमा डी तो जोड़ लो भी बी जमा डी को 24 और 27 को 24 और 27 को जोड़ गया गया भी 51 51 को गुना कर लो भी 40 से तो अभी किता अंसरा आने वाला है तुम्हारे पास 2040 2040 होप सो clear है बात आपको अच्छे से कैसे ratio में बाटना होता है यह मैंने पहले भी सिखाया है आज की class में मैं आप लोगों को practice करवा रहा हूं भई ठीक है ना? चीजों की practice करवा रहा हूं clear है इतना? हटाओं में इसको चलिए भी अगला question लग गया है बोर्ड पे पढ़िएगा question है 370 को A, B और C में इस परकार विभाजित किया गया कि A का हिस्सा divide by B का हिस्सा बराबर है B by C बराबर है 3 बटे 4 तो A का हिस्सा हमें बताना है क्या बनेगा? ठीक है? पढ़िए एक बार question को करें भी? चल देखो उसने भी दे क्या रखा है A by B दे रखा है बराबर है B by C दे रखा है बराबर है 3 by 4 दे रखा है बरटा C भी 3 बरटा 4 है आपको चाहिए A ratio B ratio C clear है बात इतनी? तो दो तरीके सिखा रखे हैं आथ इनकी value बराबर कर लो सिदे या लिखे कर लो अमर जी आपके भी जैसे आपको ठीक लगे ठीके मैंने दोनों तरीके आपको सिखा रखे है तो 4 के पीछे खाली 4 भर दो 3 के आगे खाली 3 भर दो गुना कर लो 3 त्यानो 3 चोक बारा 4 चोक सोला बे उमीद है बात समझ में आगे आपको ठीक है बे? हमें A का हिस्सा बताना है मतब 370 रुपे को 9, 12, 16 इसके रिशो में बातना है 9, 12, 16 के रिशो में बातना है बातते कैसे हैं भी जोड़ लो 28 और 9, 37 370 से 370 को भाग कर दो 70 से बे कितना आरा काटके बही? 10 किसका हिस्सा पूछा था? A का गुना में 10 डाल देना भी 90 खत्म उतारो जल्दी से उमीद है समझे में आ गई हो कि इतनी बात चलिए मैं एक बार इसको उप्शन से भी बता दू चीजों को ताकि आप और कुशनों में भी लगा सको उप्शन वाली चीजे हैं देखो वही इसने उप्शन दे रखे थे 240 120 190 अब बात समझेगा मेरे उसने किस का हिस्सा पूछा था यहां पे उसने ए का हिस्सा पूछा था यहां पे ए का हिस्सा कितना है नो वो नंबर पकड़ लो जो 9 से कटता हो क्या 240 नो से कटता है भई क्या 120 नो से कटता है क्या 100 नो से कटता है बस खत्म तो रेशो में कुश्चन ऐसे उड़ाए जा सकते हैं जिसमें 27 और 24 चावन आया था ना लगभग वो भी बन जाता हमारा ठीक है ना तो भी चीज़े बन जाती है हाँ कई बार दो अप्शन फस जाएं तो भी बात अला गए ठीक है अगर मालो भी वो कोई दो अप्शन बना दे मालो एक उप्शन मैंने दीज़ा 270 है ना तो ऐसी सिच्वेशन में आपको फिर करके ही देखना पड़ेगा आप अंदाजानी लगा पाओगे ठीक है हलाकि हम बतातो सकते हैं क्योंकि यहां पे नंबर बहुत छोटा था 370 370 में से 270 इसका होना पॉसिबिलिटी नहीं है ना तो हम लोग इस पे भी जासे फिर भी एक क्लोज आंसर हो मालो इक्यासी उत्तर दे दे तो भी फिर फज्जा होगे यहां पे तो ऐसी सिच्वेशन में करके देखना पड़ता है आप लोगों को ठीक है चले आगे बाड़ेंगे फिर उतारो जल दे इस इसको उतारो हो गया होगा चलो next question लग गया है बोर्ड पे question है तीन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात पांच है और उनके वर्गों का योग अठारा सो बासट है तो सबसे छोटी संख्या बताने है इस टैप का मैंने करवाया आभी था आप लोगों को ठीक है शुरुआत की क्लास में तो मैं एक बार और करवा रहा हूँ उसने का भी तीन संख्याओं तीन के दो के और पांच के अनुपात में है इनके वर्गों का योग अठारा सो बासट मैंने बताया था जब भी गुना करनी पड़े स्क्वायर करना पड़े क्यूब करना पड़े ऐसे में एक्स जरूर लेना आपको साथ में पड़े तो इसके साथ में एक्स लेना आपको जरूरी है ताकि कुशन गलतना हो जाए वर्गों का वर्ग मतलब स्क्वायर भी स्क्वायर कर लो नाइन एक्स स्क्वायर 2 का स्क्काइर करोगे 4x 5x का普 TW करोगे 25x स्कॉर और ये बराबर बनेगा 1862 के किसके बराबर बनेगा अब इनका जोड 1862 के बराबर बनेगा इनका चोड पह तो जोड़ लो इनको भी 25 चार 99 99 और 28 38x स्कॉर बराबर 180 62 X square निकाल लेंगे 1862 बटे 38 1862 बटे 38 ठीक है तो एक बार इसको हम लोग divide करने की कोशिस करते हैं कितने से जाएगा ये लगभग ये लगा लो 7 पे चलना चाहिए 7 पे या 6 पे 7 पे 7 पे तो नहीं जादा नहीं हो जाएगा 6 पे भी जादा हो रहा है ना 5 पे चल रहा होगा फिर ये ज़र 6 पे देखे चला के 1806 पे तो नहीं जा रहा है 5 पे देखे लो 1505 पे भी नहीं जा रहा है 4 पे जा रहा है चार बार में कटेगा ये इस पे तो 4 आ गया और पीछे 2 ए तो 8 चुक 32 59ी आता होगा, क्योंकि X square number, वही बनेगा, यहाँ पे है, तो हाँ, वही आ मगाँँग 8ी, तो X की value निकाल लेगा, आपके उत्ता श्काइ आने वाल है, 7, क्योंकि X square 99 sind, तो X की value गुत ही बनेगी 40, 7 बनेगी, ठीक है देखो मुझे आइडिया आगया कि ये 4 की लाइन में कट रहा है 4 की लाइन में x square नमर 99 सी होता है और कोई होता भी नहीं है ठीक है इसलिए मैंने direct 49 लिखा यहां पर और x square 99 तो x की value कित्ती बनेगी 7 बनेगी चलिए उतारो एक बार जल्दी से इतना फिर आगे बढ़ेंगे होप सो कर लिया होगा इतना आप लोगों ने चलिए तो इसमें सबसे छोटी पूछी थी उसने सबसे छोटा कोन है 2x x की value कित्वी है 7 तो 2x की value कित्वी हो जाएगी 14 ठीक है x की value 7 रख देंगे तो 2x की value कित्वी हो जाएगी 14 हो जाएगी बही होप सो clear है यह भी बात आपको चलिए फिर आगे बढ़ेंगे उतार दो जल्दी से इसको चलिए आगे बढ़े तेर बड़े अच्छे लेवल का कुश्चन लगा रहा हूँ बेसिक कुश्चन अब अच्छे लेवल का है ठीक है उपढ़ो कुश्चन है एक वैक्ति ने कुछ कलम अपने दोस्तों A, B, C और D में 1 बटा 3 अनुपात 1 बटा 4 अनुपात 1 बटा 5 अनुपात 1 बटा 6 के अनुपात में बाटी तो उसके पास कम से कम कितनी संख्या में कलम है बे मतब कम से कम कितनी होनी चाहिए वही यह आपसे पूछ रहा है कुश्चन के अंदर देखेगा बेग देखो ट्रिकी होते हैं ऐसे इसे कुश्चन कुछ भी नहीं दे रखा फिर भी भी कुश्चन करना पड़ेगा आपको ठीक है ना देखो भई जरा भई उसने सिरफ रेश्यो दे रखा है और आपसे पूछ रहा है कम से कम कितने पैना आपके पास होने चाहिए देखो बनाने के लिए एल्सेय निकाल लो पर इनका इनका एल्सियम बना लो पी और उससे गुना कर요 एँनकी छे किन आ उससे गुना कर लो मेरे रहसाब से इनका把 आने माला मैं साथ बने नहीं का से कुना कर लो सबकी शाथ 60 60 के डिवाइड कर दो 20 15 कि भी तक करो 12 ठीक है, सबसे पहले simple ratio में change कर लेंगे, अब करना क्या है, जोड़ दो इनको, पई देखो, कोई भी question करना हो आपको, जब भी भी ratio में बाटना हो किसी भी चीज को, तो आप जोडते हो, मैंने बदा आया था, जोड़ना होता है ratio को, तो यहां भी हम लोग क्या करेंगे, जोड लेंगे, तो जोड़ोगे तो यहां बनेगा 57, कितना बनेगा 57, तो कम से कम 57, कम से कम कितनी कलम होने चीए, कितने पैन होने चीए भी 17, तो option में अगर आपको 57 मिल जाता है, तो 57 answer है, अगर 57 नहीं मिलता, अगर आपको मिलता है 114, तो आप उसको भी answer कर सकते हो, समझ रहे ह अगर option में 57 मिल रहा है, कम से कम, देखो मैं option का एक set बनाता हूँ, उसने क्या कहा है, कम से कम कितने पैन होने चाहिए, अब मैं एक set बनाता हूँ, option का समझेगा बात को, मालो भी एक set option का paper में आ जाता है, ऐसे, आगर आप से कम से कम कितने pen होने चाहिए, तो आप खोगे जी, 57, बात क्लियर है, अगर भी एक set option का ये बना लेता है, अगर 57 है यह नहीं अगर paper में, 57 की जगह भी, 114 दे रखाओ, तो आप 114 को अंसर कर दो, क्योंकि वो 57 से कटने वाला number है, या वो 57 का multiple है वह, ठीक है, तो थोड़ा सा समार्ट बन जाए भी, paper वाला अगर option ऐसे set करते हैं, मालो paper वाले ने option ऐसे set करते हैं, तो अब क्या करोगे, तो भई अब answer 114 भी है, अब answer 57 भी है, बट उसने कहा है, कम से कम, minimum, तो कम क्या है, 114 या 57, अब answer बने गई यह वाला, situation देख ले ना वई, 57 है, तो 57 देदो, 114 दे रखा है, वो देदो, 29 है, तो 57, ठीक है, question की language पे जाना है, जादा से जादा बोल देता, तो 114 उत्तर आ जाता फिर, होपसो मेरी बात, clear है आपको, ठीक है, जो idea मा आपको देना चाहता हूँ, वो आपको clear है, ठीक है, छेले, फिर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, चीजों को आगे बढ़ते हैं, हो गया होगा यह वाला भी, चेल, अगला question भी लग गया है बोरण पे, पढ़िएगा, देखो भी, question क्या कह रहा है, दो संख्याएं इस परकार है, कि एक का वरग, दो सो चोबिस कम है, दूसरी संख्या के वरग के आठ गुने से, दूसरी संख्या के वरग के आठ गुने से, यदि संख्याएं तीन अनुपाच्यार के अनुपात में हो, तो उनका मान ग्यात करें भी, ठीक है, वो दोनों संख्या आपको बतानी है, क्या क्या बनेंगी, ठीक है भी, चलिए फिर, अब स्टार्ट करें, देखो, कुश्या ने क्या कहा है, दो संख्याएं इस परकार हैं कि एक का वरग दोसुचोबिस कम हैं, दूसरी संख्या के वरग के आठ गुने से, देखो भी, उसने क्या कहा है, दो संख्याएं इस परकार से भी, एक 3 है और एक 4 है तो मैंने वरग वाले कुश्यन में स्कुार वाले कुश्यन में बताया X लेना ठीक है जरूरत है हमारी जरूरी है एक तम से mandatory है अब उसने कहा एक संख्या का वरग दूसरी संख्या के वरग के 8 गुने से 224 कम है अब इस कुश्यन में प्रोब्लम ये है किसका 8 गुना करोगे ठीक है तो अंदाजे से इसमें 2 केस बन सकते है ठीक है वो अंदाजे से आपको करना पड़ेगा चलो मैं यहां से कर रहा हूँ उसने कहा क्या कहा एक संख्या का वरग दूसरी संख्या के वरग के 8 गुने से 244 कम है तो भी मैं इस संख्या का वरग कर लो पहले 9x square मैं इसका भी वरग कर लेता हूँ 16x square बात क्लियर है मैं इसका 8 गुना कर रहा हूं भई इसका 8 गुना तो नो अठे बात्तर, नो अठे बात्तर भई, कम तो घटा दो गई दोनों को अपस में, कितना ना चीए, 224, कितना ना चीए भई, 224, तो बारा में से 6 घटा होगी, 6 बचा, 6 में से 56, एक स्क्वायर बराबर है, 224, अगर आप इसको उल्टा कर देते, तो ये भई, इससे कटता नहीं, देखो मालनों अगर आपने 8 से गुना इसको कर दी होती, तो ये वाला भई, यहां पर आगे कटेगा नहीं, फिर, देखो ये वाला कट जाएगा, 56 के, 56 के 224 होते हैं, ठीक है, एकस का स्क्वायर, 4 के बराबर, तो एकस की वेलू कितने आ गई भई, तो, दोन दूनी 6, चार दूनी 8, आंसर आजाएगा 6 और 8, 6 और 8, आंसर क्या बनेगा हमारे कुश्चिन का भी, 6 और 8, उतारो जल्दी से, हो गया होगा, चली, आगे बढ़ते हैं फिर, नेक्स्ट कुश्चिन लग गया है बोरड पे, पढ़िएगा, पर कुश्चिन क्या कहा रहा है, तीन संख्याएं, एक बटा दो, अनुपात दो बटा तीन, अनुपात तीन बटा चार, के अनुपात में हैं, यदि सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर 36 है, तो संख्याएं गयाद करें, चीक है, देखो में, सिंपल कुश्चिन है, उसने भई, तीन संख्याओं का अनुपात दे रखा है, तो भई, अमने अभी भी सिखा था, इसको सिंपल रेशो में कैसे बदल मैंने बताया था, LCM ले लेंगे, चार का, तीन का, दो का, कितना आएगा, बारा, बारा से गुना कर देंगे, बारा से गुना कर देंगे, बारा से गुना कर देंगे, काट लो, दो, छे, बारा, तीन, चार, बारा, चार, दुनी, आठ, चार, तीन, बारा, तीन, तीन, त्य कि अब कुष्यन ने दे का रखा है यदि सबसे बड़ी और सबसे छोटी का अंतर सबसे बड़ा कौन है नो सबसे छोटा कौन है छे अंतर कितना रही तीन का किसके बराबर है 37 के, 3 युनिट बराबर है 36, 1 युनिट बराबर है 12, एक युनिट किसके बराबर आ गई वहीग, 12 के, तो उसने संख्याए पूछी हैं, तो 12 से गुना कर दो, 12.62, 12 8, 99, 12.508, बस खत्ब, चीक है, आप बाई उप्शन भी कर सकते हो, ऐसे कुश्णों को, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, मतलब चेक कर लो, कौन से option में 6, 8 और 9 का ratio आ रहा है, हो जाएगा, असानी से, ठीक है, हो जाएगा ये भी, चले, आगे बढ़ते हैं फिर थोड़ा सा, नेक्स्ट देखिएगा भी, कुश्यन है, लग गया परोड़ पे, कुश्यन है, 555 रुपे को, A, B और C में, 1 बटा 4, अनुपात 1 बटा 5, अनुपात 1 बटा 6, में विभाजित करना था, लेकिन गलती से, 4 अनुपात 5, अनुपात 6 में विभाजित कर दिया, तो C दवारा, कितनी अधिक रासी प्राप्त की गई वोई, समझेगा बात को, कुश्यन कहना क्या चाथाया, पर एक विभाजित कहना चाता है, पैसे बाटने थे इस अनुपात में, वही जो पैसे बाटने थे ना वो इस सनुपात में बाटने थे पैसे ऐसे बाटने थे आपने गलती कर दी आपको रेशो की नॉलिज नहीं थी यह समझा लो चाहे आपने पैसे बाट दिये वही इस तरीके से पैसे बाटने तो ऐसे थे गलती से बाट दिये ऐसे वही तो वह क तो C को कितने रूपे जादा मिले, बास समझ में आगी, देखो पैसे बांटने तो ऐसे थे, बांट दिये ऐसे, तो गडबड तो हो गई ना, गडबड पर फायदा तो मिलेगा, किसको फायदा हो रहा है देखा जाए तो C को फायदा हो रहा है, देखो C को कम मिल रहे थे, दे ज्यादा मिल गए तब सी को यहां पायदा पहुंच रहा है कितने ज्यादा कितने अधिक यह पूछ रहा है अपसे तो भी बाट लो फिर पैसे कितने रुपे हैं 555 पहले इसमें बाटो फिर इसमें बाटो फिर दोनों का अंतर करना पड़ेगा ठीक है सबसे पहले इसका बांदरा आ रहा है, बारा आ रहा है, दस आ रहा है, तो भई इस रेश्यों में 555 को बाट लो, 15, 12, 27, 255 भाग में 37, 27, 111, 35, 15, 15 आ गया भी काट के, कितना आ रहा है, 15, सी को कितने मिलेंगे भई, यहां पर डेड़ सो रुपे मिलेंगे सी को, अब यहां बांट लो भई, 6, 5, 11, 11, और 4 भई, 16, नहीं, 6, 5, 11, 15 भी सुरी, 15 से काट लो इसको, 15, 25, 15, 17, ठीक है, तो सी को कितने मिलेंगे, 27, गुना में 6, 222 रुपे मिलेंगे, कितने जादा, 50 और 22, 17 रुपे, बस, खतब गुश्यन, उतारो जाली से, अज समझ में आगी न, पैसे गलत बांट दिये, तो आपसे पूछ रहा है, सी को कितने जादा मिलेंगे, है न? हो जाएगा, उमीद है मुझे, एक और कुश्यन करेंगे, बिल्कुल इसी टाइप का, ताकि आपको अच्छे से बात क्लियर हो जाएगे, होगे यह वहला तो, चलिए, एक और कुश्यन लग गया है बोरण पे, सेम टाइप का, देखो, कुश्यन क्या कहा रहा है, एक सो सत्रा रुपे की रासी को, एक बटा दो, अनुपात एक बटा तीन, अनुपात एक बटा चार में, विभाजित करने की जगह है, गलती से, दो, अनुपात तीन, अनुपात चार में, विभाजित कर दिया गया, तब किसके हिस्से में सबसे ज़्यादा रासी आई, और कितनी आई, अब इसमें तो भई, ये पूछ रहा है, आप से किस के हिस्से में सबसे ज़्यादा रासी आई और कितनी आई ठीक है ना चलो देखो ज़रा पिछले में तो दे रखा था सी डारेक्ट पूछ रहा था सी ठीक है अब की बार कह रहा है कुश्यन किस के हिस्से में सबसे ज़्यादा रासी आई और कितनी आई मतलब किसको फाइदा मिला वही, गल्त पैसे बाटने से किस बंदे को फाइदा मिला, ये पूछर आप से, देखो ये तो गलत वाला, सही वाला ले ले लेते हैं 1 by 2 1 by 3 1 by 4, गल्ती से पैसे बाट दे भी, A B, C 2, 5, 3, 5, 4 बास समझ में आ रही है कितने रुपे थे भई, 117 रुपे थे, चलो, सबसे पहले simple ratio बना लो भी, 12 से गुना LC 12 है ना 12 से गुना, 12 से गुना 12 से गुना, 6 4, 3 117 रुपे बाटने थे, बाटो 6, 4, 10, 3 13, 117 भाग में 13 9 अब एक चीज समझ लो भई पहले, इस question में क्या बोला गया, किसको सबसे ज़्यादा फाइदा मिला है ठीक है, देखो अब एक चीज देखो, यहाँ सबसे कम किसको मिले थे यहाँ सबसे कम किसको मिले थे, C को अगर पैसे सही तरीके से बाटे जाते तो C को कम पैसे मिलते, अब यहाँ देखो C को सबसे ज़ादा मिल रहे है, C को सबसे ज़ादा मिल रहे है, तो फाइदा किसको हो रहा है, C को सबसे ज़ादा फाइदा हो रहा है, ठेक है, यह बात समझे ना मेरी, C को सबसे कम मिलने थे, सबसे ज़ादा मिल गए, C को फाइदा हो रहा है, इसलिए आप C की ज़्यादा फाइदा है, तो आपको भी तीनों का करना पड़ेगा, फिर तीनों को घटाना पड़ेगा, तब पता चलेगा आपको, ठीक है? चले, तो मैं तीनों का एक बार करवा देता हूँ, देखो, A को कितने रुपे मिलते भी? 954, B को कितने रुपे मिलते भी? 946, C को कितने रुपे मिलते भी? 27, यहाँ पर आजाओ, 117 रुपे बाटने, 4 और 37, और 2, 9, 117 बटे 9, काटोगे कितना आने वाला है? 13, 13 दुनी 26, A को मिले भी 26, 20, B को मिले भी 13, 49, C को मिले कितने भी 22. अब तुम खुद देख लो किसको फाइदा हो रहा है सबसे ज़्यादा. 54 के 26 फाइदा नहीं हो रहा है, नुक्षान हो रहा है. 36 के 49 चार रुपे का फाइदा है. 27 से 52 ज़ादा फाइदा है भी इसको. कितने रुपे का फाइदा हो रहा है 25 बस यह उत्तर है सी को फाइदा हो रहा है कितने का फाइदा हो रहा है भी 25 फटा फट से उतार दो उम्मीद है समझ में भी आ गया होगा हो गया चले एक लास्ट कुश्यन करते हैं आज इका भी देखो बीज़रा कुश्यन क्या है 300 रुपे की रासी को P, Q और R में विभाजित किया जाता है जबकी क्यव P से 300 रुपे अधिक, R क्यव से 60 रुपे अधिक तो भी उनका अनुपात बताएं देखो कुश्यन क्या कह रहा है 300 रुपे बाटने है P, Q और R में प, Q, R तिन लोगो कितने रुपे देने हैं 300, P, Q, R, 300 रुपे लेंगे कुश्यन कह क्या रहा है P से 30 रुपे अधिक भई जो क्यव है जो क्यव है वो 30 रुपे अधिक किस से भई? P से बाट समझ में आ रही है R, Q से 60 रुपे अधिक R, Q से कितने रुपे देख भई? 60 रुपे देख R, Q से 60 रुपे अधिक बात इतनी समझ में मेरे हिसाब से आ गई होगी आप लोगों को भे ठीक है नो डाउन कर लेंगे फिर मा आगे बतातो हो गया भी क्लियर इतना किसका हिस्सा पुछा है तिन्नों का तिन्नों का अनुपात पुछा है उसने अब क्याओ की वेलू यहां रख सकते हो P जमा 30 P जमा 30 तीसोर साथ नब्य हो जाएंगे तो अब ये वाली वेलू और ये वाली वेलू इसमें रखतो ठीक है भई इसमें रख लो चलिए भी तो P जमा क्यों, क्यों की value है P जमा 30, मैंने इसलिए करा, ये भी P बन गया, ये भी P बन गया, देखो क्यों भी P बन गया, R भी P बन गया, इसलिए, ठीक है, मतलब उसकी टरम में आ गया, R की value रख दो P, जमा 90, किसके बराबर है, 300 के, एक, दो, तीन, तीन, पी, जमा 120, बराबर है 300 के, तो 3P बराबर है, 120 घटा देंगे, 180 के, P की value आ जाएगी, तुम्हारे पास 60, तो P की value 60 है, तो क्यों की value 90, और R की value भी रख लो, यहां पे 60 और 90, डेड़ सो, पूछा क्या था बई, तीनों का रेश्यो, P का, क्यों का, R का, तीनों की value रख लो बई, 60, क्यों की value 90, R की value डेड़ सो, काट लो नेको, यह हमारे question का answer रहेगा गई, 2 अनुपाद, 3 अनुपाद, 5 बे, 2 अनुपाद, 3 अनुपाद, 5 बे, 2 अनुपाद, 3 अनुपाद, 5, ओप्षन से भी जा सकते हो, पर वहां 4 ओप्षन करने पड़ेंगे, तो इतना ही लेंडी हो जाएगा, मतलब इससे भी ज्यादा लेंडी ह हो सकता है, ठीक है, तो ओप्षन से एक ही बात है, मर्जी आपकी, चलिए फिर, उतार लिया होगा, आज इतना ही करेंगे हम लोग, बाकी कल देखते हैं फिर, थेंक्यू,